सबसे पहले आपको और आपके पूरे परिवार को रक्षा बंधन महापर्व की बहुत बहुत शुब कामनाई और बढ़ाईया आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि इस बार वर्ष 2023 में राखी बाननी का शुब महुर्ट कब से कब तक रहेगा भद्रा का समय कब से कब तक रहेगा तथा व्रत की पूर्णी मा कब रहेगी एवं पूर्णी मा तिथी कब से कब तक रहेगी श्रवन नक्षत्र कब रहेगा और राखी बानने का स्रेष्ट दिन स्रेष्ट समय कब रहेगा। हमारे सनतन धर्म में रक्षा बंधन के महापरव का बहुत विशेष महत्व मना जाता है। इस महापरव का इंतजार सभी भाई और बहन बहुत बैसबरी से करते हैं। ये पर्व विशेष सुरूप से भाई बहन और उनके रिष्टों को समर्पी थे। इस दिन सभी भाई ने अपने भाई के दाहिने हाथ की कलाई में शुब मुर्त में रक्षा सूत्र बानती है। इसके सानथी वो अपने भाई की अच्छी सेहत और लंबी आयू की कामना करती है। वही भाई अपनी बहन को उसकी रक्षा का वच्चन देता है। स्रावण महा के शुकलपक्ष की पूने मातिती को रक्षा बंधन का महापरव मनाय जाता है। इस वार अधिकमास पुर्शुत्तमा होने से 15 दिनों की देरी से रक्षा बंधन का महापरव आ रहा है। यह पर्व इस वार 30 अगस्त 2023 बुद्वार को रक्षा बंधन का महापरव रहेगा। प्रतिवर्श सभी बहने अपने भाई की कलाई पर राखी बानने के लिए शुब मुर्थ जानने के लिए अत्यादिक उस्सुक रहती है। इस वार 2023 में रक्षा बंधन शुब मुर्थ को ले करके कुछ असमंजस और भ्रमपून इस्तिती निर्मित हो चुकी है। इस वर्ष 2023 में रक्षा बंधन का महपर्व वैसे तो 30 अगस्त 2023 बुधवार को ही मनाई जाएगा। उसे कहा जाता है। इस वर्ष बंधन रावन को अलपायू योग बन गया था। रावन का सर्व नास हो गया। इसलिए भद्राकाल में कभी भी राखी नहीं बानना चाहिए। इससे घर परिवार में बड़ी हानी होने की संभावना रेती है। राखी बानने के समय इस बार पंचक रहेगा। पंचक पूरे दिन रहेगा। पंचक पूरे दिन रहेगा। लेकिन पंचक का रक्षा बंधन से कोई संबंध नहीं है। पंचक में किसी भी प्रकार से राखी बानने का वरजित नहीं माना जाता है। लेकिन भद्राकाल के दोरान आपको राखी नहीं बानना है। यईने 30 तारिक को सुबह 10-69 तक 14 तिति है। चतुरदशी तिति को रिक्ता तिति माना गया है। और रिक्ता तिति में भी राखी नहीं बाननी जाती है। चाहिए 31 अगस्त गुरुवार को जो पूर्णिमाति थी है वो एक गटी बावन पल रहेगी जो कित्रे मुहुर्त से भी कम है अता इस दिन भी राखी नहीं बानना है तीस अगस्त दोजारतेईस बुद्वार के दिन भद्रा से मुक्त जो सर्वत्तम शुब मूत रहेगा स्रेष्ट समय रहेगा वो रात को नो बचकर के दो मिनिट से लेकर के 31 अगस्त गुरुवार की सुबा सुर्योदय के पहले यारे 6-21 के पहले पहले आपको राखी बानने का कार्य संपन्न करना होगा क्योंकि जब भी कोई शुब कार्य संपादित किया जाता है तो उस कारी में शुबता में व्रद्धी होती है भाई बहन के रिष्टों को अटूट बनाने के लिए इस समय राखी बानने का कार्य आपको करना चाहिए राखी बानने का स्रेश्ट समय 30 अगस्त की रात को 9 बच करके 2 मिनिट से लेकर के 31 अगस्त की सुबह 6 एकीस तकी रहेगा इस दोरान सभी बहने अपने भाई की दाहीने हाथ की कलाई पर राखी बान देगी जब रक्षाबंधन का कारी किया जाता है, तो उस दोरान अपने भाई को एक चोकी पर पटे पर बिठा करके, उसके सिर पर रुमाल रख करके, या टोपी पहना करके, सर्वप्रथम उसका तिलक करें, और तिलक करने के बाद उसके दाहिने हाथ में एक नारियल रखें, और द कई भक्त जनों का एक प्रशना आ रहा है या भद्राकाल में भगवान को राखी बान सकते हैं क्या तो इसका जवाब हम आपको देते हैं कि भगवान को राखी बानने का कोई दोष्ट नहीं है आप देवी देवताओं को सुबह जब पूर्णीमा का पूजन अर्चन करेंगे चूकि 30 अगस्त 2023 को ही ब्रत की पूर्णीमा है चंद्रोदय व्यापिनी पूर्णीमा भी इसी दिन है इसलिए जब हम 30 अगस्त को पूर्णीमा का पूजन अर्चन करेंगे तब ही उसी समय भगवान को राखी अरपन कर देंगे याने भगवान को राखी बान देंगे भगवान को भधरा में राखी बानने का कोई दोश नहीं है वो तो काल नर्णय के स्वामी है कालो के काल है और सभी प्रकार का मूर्त का निर्मान ही वो करते हैं इसलिए परबरभर्म परमात्मा को भद्राकाल में या किसी भी समय आप राकी बान सकते हैं उसका कोई दोस्थ नहीं लेकिन अपने भाई को गल्टी से भी आपको भद्राकाल के दोरान राकी नहीं बानना है 31 अगस्त को पुर्णिमा रहेगी लेकिन व्रत की पूर्णिमा 30 अगस्त को ही रहेगी जो कि इस दिन स्रावण महा का समापन हो रहा है इसलिए स्रावण महा से संबंदित जो भी समापन के कारी है वो आप 31 तारीक को भी समपन कर सकते ही आप चाहें तो 30 तारीक को भी पूर्णिमा है और उस दिन भी आप स्रावण महा का समापन का जो कारी है वो संपादित कर सकते हैं तो भक्त जनो माताओं भेनो हमने जो ज्ञानवर्दक जनकारी आपको प्रदान किये है उसको आप अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब कर लिजे ताकि इसी प्रकार की ग्यानवर्दक वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके आपको और आपकी पूरे परिवार को साधर जैसी कृष्ट साधर धनिवार